नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करेंगे सेवंती फ्लावर प्लांट, यानी कि Chrysanthemum फ्लावर प्लांट का कटिंग आप कैसे Grow करेंगे। और अभी सही टाइम है, मानसून ही सही टाइम है इसको Grow करने का, इसका कटिंग Grow करने का। ये देखिए मेरे पास जो प्लांट है ये पुराना प्लांट है और उसमें से पुराना प्लांट जो है उसको मैंने काट कर दिए थे, ये देखिए। और अभी उसमें से जो साकार निकला है ये देखिए, ये साकार निकले हैं, इसको अपने को Grow करना है। इसको तो आप यहाँ से निकाल के भी लगा सकते हैं और काट करके भी लगा सकते हैं। इन केस आप अगर इसको अगर आप कट करेंगे तो काट करके भी इसको लगा सकते हैं, और आप अगर इसको निकाल लेंगे पॉट से, जैसे कि ये देखिए काट कर दिए हैं, और इसको थोड़ा सा शार्प काट कर लेना चाहिए। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को अभी। ये देखिए ऐसे करके शार्प काट हो जाना चाहिए, अच्छा से आपको शार्प काट कर लेना चाहिए। ये देखिए ऐसे करके, और इसको आप Grow कर सकते हैं। मैंने दो काट कर लिए हैं और आप इसी पॉट से निकाल भी सकते हैं। देखिए अगर इसमें नीचे भी रूट है, रूट समेत आप अगर निकाल सकते हैं तो निकाल के भी लगा सकते हैं। निकाल के लगाएंगे तो और जल्दी ये Grow हो जाएंगे, मतलब फास्ट Grow हो जाएंगे। तो दो चार प्लांट मैं निकाल लेता हूँ, साथ में दिखाते हैं आप लोगों को। ये देखिए कुछ प्लांट मैंने निकाल लिए, ये देखिए रूट समेत निकाल के आ गया बाहर। ये देखिए ये सभी के साथ रूट है। और अभी जो टाइम चल रहा है, मानसून की टाइम चल रहा है, ये बिल्कुल सही टाइम है इसको Grow करने के लिए। और इसके बाद कुछ लीफ, ये देखिए कुछ लीफ मैंने हटा दिए हैं। ये देखिए यहाँ तक कि जो लीफ है ये लीफ मैंने हटा दिए है। और जो Cuttings है, Cuttings का भी ऐसा ही किया है मैंने। ये देखिए कुछ लीफ हटा दिए नीचे की, ये देखिए इतना हटा दिए गए हैं। और इसके बाद जो लगाना है, इनकेस आप अगर ऐसे करके कटिंग लगाएंगे तो कटिंग लगाने के लिए आपको आपके पास ये देखिए कटिंग एड होना चाहिए, यानी कि कटिंग हार्मोन्स। ये कटिंग हार्मोन्स होना चाहिए। ये कटिंग हार्मोन्स आपके पास अगर नहीं है, कटिंग एड अगर नहीं है तो आप ऑनलाइन बाई कर सकते हैं या मार्केट से भी ले सकते हैं। मैंने अमेजन से बाई किए थे। ये देखिए कटिंग एड अमेजन या फ्लिपकार्ट में मिल जाते हैं। तो इसको लेना है। और जो मीडिया है, मीडिया ओनली सैंड, ये देखिए एक पॉट में सैंड ले लिए है और इसको बहुत अच्छा से वाटरिंग कर दिए। ये गीली है सैंड, ऐसे करके अपने को लेना है सैंड।
सैंड लेने के बाद उसको अच्छा से वाटरिंग कर देना, पानी डाल देना। पानी डालने के बाद आपने जो कटिंग लिए हैं, ये कटिंग को धीरे धीरे अपने को लगाना है। और अभी से आप अगर Chrysanthemum प्लांट को Grow करेंगे तो आपका प्लांट बहुत ही अच्छा होगा। नवंबर से लेके दिसंबर, नवंबर या दिसंबर मंथ में आपको फ्लावर लेना है। मान लीजिए दिसंबर मंथ में फ्लावर लेना है, तब तक मैं कंटिन्यू आप लोगों के साथ शेयर करते रहेंगे, अपडेट देते रहेंगे, ताकि आप लोग बहुत ही अच्छा से, बहुत ही आसानी से इजीली Chrysanthemum प्लांट को Grow कर सकते हैं और बहुत ही बिगेस्ट साइज़ का प्लांट बना के आप ह्यूज क्वांटिटी में आपके प्लांट से फ्लावर ले सकते हैं। उसी हिसाब से आप लोगों के साथ मैं कंटिन्यू अपडेट देते रहेंगे। तो सबसे पहले क्या करना है, ये देखिए उंगली से थोड़ा सा आपको होल कर लेना है, ऐसा करके होल कर लेना है। आप जो सैंड लेंगे, सैंड को थोड़ा सा वॉश कर लीजिएगा। ये देखिए ऐसे करके आप थोड़ा सा होल कर लेना। और ठीक पंद्रह दिन में जो कटिंग है, ये कटिंग ठीक पंद्रह दिन में इसका रूट डेवलप्ड हो जाएगा। ठीक पंद्रह दिन बाद बाद मैं एक अपडेट देते रहेंगे, इसमें क्या फर्टिलाइज़र देना है, कौन से पॉट में शिफ्ट करना है, क्या करना है, पूरा डिटेल्स में इसका अपडेट देता रहूँगा। ये देखिए, ये जो कटिंग एड्स है, जो कटिंग है, पहले कटिंग लगा लेते हैं, इसको ऐसे करके अपने को लगा लेना है। ये देखिए बहुत ही अच्छा से लग गए, ये देख पा रहे हैं, बहुत अच्छा से लग गए। और इसको एक होल में ऐसे करके डाल देना है। और डालने के बाद ये जो ऐसे करके डाल देना है और डालने के बाद थोड़ा सा प्रेस कर देना है। ये देखिए ऐसे करके प्रेस कर देना है। आप फिर दूसरे ले लेते हैं। देखिए ये दूसरे ले लिए और ये जो कटिंग एड है इसमें डिप कर देते हैं। ये देखिए, और ये अच्छा से लग गया। कटिंग एड से क्या होता है, रूट बहुत जल्दी निकल आते हैं। ये देखिए ऐसे करके थोड़ा सा प्रेस कर देना है। चलिए फटाफट करके तीसरे भी लगा लेते हैं। ये देखिए, ये देखिए इतना ही अच्छा करके अपने को रूटिंग हार्मोन लगाना है। इसको रूटिंग हार्मोन या कटिंग हार्मोन बोलते हैं, कटिंग एड भी बोलते हैं। ये देखिए अच्छा से प्रेस कर देंगे।
ये हो गया, ये लग चुके अपना तीन Cuttings. और अभी जो ये जो जिसके साथ रूट है, इसको आप अगर कटिंग हार्मोन्स नहीं भी लगाएंगे तब भी ये लग जाएगा, और इनकेस आप अगर कटिंग हार्मोन्स लगाना भी चाहते हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है। चलिए और कुछ होल कर लेते हैं, फिर आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। ये देखिए कुछ होल कर लिए हैं हमने। आप धीरे धीरे करके थोड़ा सा रूटिंग हार्मोन इसमें भी लगा देंगे। ये देखिए नीचे ही थोड़ा सा लगा दिए और एक एक होल में आप डाल दीजिए पहले। ये देखिए बाद में एक साथ प्रेस कर देंगे, ऐसे करके अपने को लगाना है। ये देखिए, चलिए सबको लगा लेते हैं और बताते हैं आप लोगों के साथ। ये देखिए ऐसे करके, इनकेस आपके पास अगर रूटिंग हार्मोन नहीं है तो आप अगर ऐसे सकार लगाएंगे तो आपको रूटिंग हार्मोन की कोई ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही लग जाएगा आपका प्लांट। आप बिना रूटिंग हार्मोन के भी लगा सकते हैं, लेकिन आप अगर कटिंग Grow करेंगे तो आपको रूटिंग हार्मोन का ज़रूरत पड़ेगा। ये देखिए जितनी कटिंग थे, शकर थे, पूरे को लगा दिए हैं। अब इसके बाद अपने को वाटरिंग करना है और ध्यान रखिएगा ये जो पॉट है, पॉट को फुल्ली शेड में रखना है, अपने को बिल्कुल सनलाइट में नहीं रखना है। सात से आठ दिन तक अपने को फुल्ली शेड में रखना है और ध्यान रखना है, एक बात का ध्यान रखना है, सैंड है ये ड्राई ना हो पाए। ड्राई हो जाएंगे तो आपका कटिंग सक्सेस नहीं होगा। पानी कुछ ज़्यादा भी रहेंगे तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद थोड़ा सा वाटरिंग कर देंगे। ये देखिए ऐसे करके थोड़ा सा वाटरिंग कर देंगे, ये हो गया। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है, और अगर पसंद आते तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। इसके बाद दोस्तों पंद्रह दिन बाद इसका जो रूट कितना डेवलप्ड हुआ है, प्लांट कटिंग सक्सेस हुआ है या क्या नहीं, उसका वीडियो मैं लेकर आऊँगा। आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नया जानकारी लेकर आएंगे। Thanks for watching.